Hey guys, welcome back. कुछ स्टूडेंट की ये डिमांड थी कि सर एक्सरसाइज और करवाई जाए Noun के ऊपर, तो मैं हाजिर हूं आपके सामने कुछ और एक्सरसाइज लेके। तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं आज मेरी वीडियो का। Let's begin the video. तो दोस्तों आइए फिर से शुरू करते हैं इस खूबसूरत से सफ़र को। तो हम आज एक सेशन और लगाएंगे Noun के वर्कआउट का, ठीक है। यहाँ के बाद आपको सारी चीज़ें लगभग क्लियर हो जानी है, क्योंकि ये देखिए मैं आपके लिए कम से कम 50 एक्सरसाइज अभी मैं 20 मिनट या 25 मिनट के अंदर मैं कराने वाला हूँ। तो बिल्कुल कॉपी कलम लेके बैठ जाइए और लास्ट में, वीडियो के लास्ट में आप मुझे बताइए कि आपके 50 में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। कल मैंने 10 करा दिए थे, मतलब पिछली वीडियो मैंने 10 करवा दिया था, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Number 11, would you please, would you please tell me how many soaps do you use in a month? आपको इसमें सॉल्व करना है। अच्छा, कुछ बच्चे गलती कर देते हैं, उनको लगता है कि ये तो ये वाला बन जाता ही है, बी भी ये बनता है। आपको देखो ये ध्यान से रखना, आप ये ए मत समझ लेना, इसको बी मत समझ लेना, ये बहुत खूबसूरती से कंफ्यूज करता है, ठीक है। जैसे आपके दिमाग में तो बना हुआ है कि आपके दिमाग में कहीं ये ना आ जाए कि ये ए है और ये बी है, ये सी है, ठीक है ना। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं। Would you please tell me how many soaps do you use in a month? तो भाई लोग शॉप्स नहीं होता है, यहाँ पे शॉप होता है, शॉप होता है, ठीक है। 12 नंबर देखिए, do you know her angers is as dangerous as the flaring fire, no error. इसमें कौन सा ये है? तो एंगर, ध्यान से देखिए, anger, A N G E R, anger क्या है? एंगर एक अब्स्ट्रैक्ट Noun है, और अब्स्ट्रैक्ट Noun मैंने बताया था कि हमेशा अनकाउंटेबल होता है। जिस चीज़ को हम देख नहीं सकते हैं, छू नहीं सकते हैं, उसको हम कैसे गिनेंगे भाई? तो ये अनकाउंटेबल Noun होता है, और जहाँ अनकाउंटेबल Noun हो जाता है उसमें हम यस या ई एस नहीं लगाते हैं। बात समझ में आ गई? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Can you give me at east, sorry ये एट ईस्ट नहीं है, ये एट लीस्ट है, ठीक है, थोड़ा सा टाइपो ही रह रहा है। एट लीस्ट फाइव ब्रेड्स, फाइव ब्रेड्स नहीं होता है ये फाइव ब्रेड्स। ध्यान से देखिए कि ये जो रोटी आपकी बनती है, जो रोटी है, ये एक्चुअल में एक पीस है, इसको हम लोव्स ऑफ ब्रेड बोलेंगे। अगर हमको बोलना होगा कि two loaves of bread, three loaves of bread, मतलब ये एक पार्ट है, ये एक पीस है, ठीक है ना। तो हम ब्रेड से नहीं लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे, 5 loaves of bread to eat because I am so hungry, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई। A few days ago she received a letter of advices. तो हमको यही मिल गया, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है कि एडवाइसेस नहीं होता है, यहाँ पे क्या होता है, एडवाइस होता है, ठीक है। आपको याद है मैंने आपको बताया था सेशन के दौरान कि आई सी ई जहाँ लगता है वो क्या हो जाता है, Noun, और I S E जहाँ लगता है वो क्या हो जाता है, वर्ब। याद रखना, तो एडवाइस में I S E अगर लग गया तो ये क्या हो जाएगा, ये वर्ब हो जाएगा, और सी ई है ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका Noun. Got it. Next बढ़ते हैं। ओके, हाँ, तो बात करते हैं आगे। Commander in chiefs are among those who get handsome salary. तो कमांडर इन चीफ्स नहीं होता है। आपको मैंने दो कंपाउंड सेंटेंस, मैंने कंपाउंड सेंटेंस के आपको दो रूल बताए थे, एक अपास्ट्रॉफी यस कहाँ लगाओगे आप, और आपको एस या ई एस कहाँ लगाना है जब आप सिंगुलर प्लूरल बना रहे हो। आपको यस या ई एस वहाँ लगाना है जहाँ इसका मेन जान लेते हैं, इसका हम मेन वर्ड, ठीक है, जैसे कमांडर इन चीफ। तो हमें अगर प्लूरल बनाना है तो यहाँ पे प्लूरल की बात की जा रही है क्योंकि यहाँ पे यस लगा हुआ है, ठीक है। तो commanders in chief are among, ये बिल्कुल आगे, बिल्कुल आज आगे की बात बिल्कुल सही है। तो आगे देखते हैं कि only today I have come to know that Sunny has two sister in laws. तो सिस्टर इन लॉज नहीं, बिल्कुल यही वाला नियम फॉलो होगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा, सिस्टर्स इन लॉ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। तो ये चीज़ें उनको बहुत आसान लग रही होंगी जिन्होंने 7 क्लासेस अच्छे से पढ़ी हैं Noun की और उसका रिवीजन भी लगाया है, ठीक है ना। उनको बहुत अच्छी चीज़ें समझ आया, क्योंकि क्वेश्चन ऐसे ही आता है, कहाँ से पूछ लेगा ग्रामर। ग्रामर सबका अपना एक क्राइटेरिया होता है, अपना सबका एक क्राइटेरिया होता है। वोकैब्स भी सब लोग कहते हैं वोकैब्स कहाँ से याद करें, तो वोकैब्स का भी एक क्राइटेरिया होता है। अगर हम लो लेवल टीटी की बात करें या और उससे नीचे बात करें तो उसके, उसका अलग होता है, उसका डिफरेंट, अ, क्या नाम, जो डिफिकल्टी लेवल होता है अलग होता है, एसएससी का अलग होता है, उसके बाद यूपीएससी जाओगे अलग होता है, उसके बाद एमबीए, कैट, जैट, सैट, ये सारे जितने भी हो जाएँगे इनके अलग होते हैं, ठीक है। जितने भी मैनेजमेंट के एग्जाम होते हैं इनके सबके अलग होते हैं। तो हर एक चीज़ का क्राइटेरिया फिक्स होता है, तो कहाँ से पूछेगा। Noun में जितने भी रूल आपको बताए गए हैं नियर अबाउट कम से कम 60 से 70 नियम आपको बताए गए हैं। अगर आप उसी को पढ़ लेते हो, समझ लेते हो, बार बार रिवीजन करते हो, तो Noun से कहाँ पूछेगा, ठीक है। इतने ही तो होते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है आपके सामने, She got greeted by all the passers by, sorry देखो मेरे मुंह से निकल ही गया पासर्स बाई, अब ये पासर्स बाई हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है, passers by near Lakshmi Nagar metro station. अच्छा ये पासर्स बाई क्यों हो गया, थोड़ा सा हम बात कर लेते हैं, थोड़ा सा हम लॉजिक कर लेते हैं इसके। तो वो लिखा है कि she was greeted by all the passers by, all the passers by मतलब जितने भी वहां पे राही थे। अब राही एक तो हो नहीं सकता, अगर हम एक की बात करेंगे तो वहां पे कोई ना कोई आदमी या लड़की या लड़का हो जाएगा। भाई राही की बात हो रही है तो राही हम उसी को बोलते हैं, मतलब राही इज अ प्लूरल थिंग, ये प्लूरल थिंग में लिए जाएंगे। राही एक नहीं होते हैं, राही हम उनको ही बोलते हैं जो आने जाने वाले लोग होते हैं, उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, राही बोलते हैं। इसलिए हम यहाँ पे क्या लगाएंगे, passers by. Okay, the Jodhpur, next, the Jodhpur High Court had issued 5 summons against him so far but he has attended none of them. तो आप मुझे बताइए कि इसमें कौन सी दिक्कत होने वाली है हमें और आपको। देखिए समन्स, ये समन्स क्या है, ये अपने आप में इसकी, इसका प्लूरल नहीं होता है। हम क्या लगाएंगे यहाँ पे, यहाँ पे शमन लगाएंगे, पांच शमन। समन मतलब जानते हैं आप, किसी को बुलावा भेजना। आपके यहाँ अगर कोई बुलावा आता है, कोर्ट से बुलावा है या कहीं से भी बुलावा, तो उसको हम समन बोलते हैं, बुलावा भेजना, ठीक है ना। आगे की अगर हम बात करें नंबर 19, तो इसको देखिए, समझने और करने की कोशिश करिए। और हाँ, अगर आपको इन सब चीज़ की पीडीएफ चाहिए, मैं फिर से बता दूंगा, अगर आप इन सब की पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सअप कर सकते हैं, या डाउन डाउटनट, डाउटनट ग्रुप है, मैं उसका लिंक अभी अभी मैं इस पे, अ, वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे देता हूँ, आप उसको जाके ज्वाइन कर लेना और वहीं से ये चीज़ें पीडीएफ आपको मिल जाएंगी, ठीक है। Mathematics are a very difficult subject for those student who don't want study hard. जो भी है आगे, हमको वहां जाने का मतलब ही नहीं है। मैथमेटिक्स के साथ देखिए क्या लग गया, आर लग गया, और मैथमेटिक्स, पॉलिटिक्स, फिजिक्स, ये सारी चीज़ें जितने भी सब्जेक्ट हैं उनके सबके साथ में हम क्या यूज़ करते हैं, हम यूज़ करते हैं आई और एस। इसका मतलब इज यूज़ करते हैं, मतलब singular helping verb. Okay, got it. Next, his mathematics are a good, his mathematics. अब हिज मैथमेटिक्स आ गया, इसका मतलब इसके पहले कुछ ना कुछ पोजीशन लगा हुआ है, इसलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे इज के बजाय पे यहाँ पे आर ही रहेगा। इसमें हम कोई भी गलती नहीं है। हम थोड़ा सा इसको पूरा देख लेते हैं, इसको हम पूरा देख लेते हैं।
लिखा है his mathematics are a good so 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 marks लिखा हुआ है, बिल्कुल सही है। तो द पॉलिटिक्स ऑफ इंडिया, अब पॉलिटिक्स ऑफ इंडिया लिखी हुई है यहाँ पे, ठीक है। तो पॉलिटिक्स ऑफ इंडिया लिखा हुआ है, इसका मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, आर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं। She had two issues, she has only two issues while her sister has before offspring. Offspring नहीं होता है भाई लोग, ऑफ स्प्रिंग्स होता है, इसमें ऑफ स्प्रिंग्स हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Most people in India now live in a house built of bricks, but either it was not like that. अब देखिए ध्यान से देखिए, most people in India now live in a house build of bricks. Bricks नहीं होगा, यहाँ पे क्या होगा, ब्रिक होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। What she told me to ask you that whenever you go to market do get her some fruits. यहाँ पे फ्रूट्स नहीं हो जाएगा, यहाँ पे फ्रूट हो जाएगा, ठीक है। Okay, you can not, you can not rely on him because he is not true of word. तो यहाँ पे वर्ड्स लिखा हुआ है। अच्छा, आपको आप बताया गया था वर्ड्स और वर्ड में कुछ फर्क होता है, ठीक है। वर्ड मतलब वही वर्ड जो ये लिखा हुआ है शब्द, और ये वर्ड मतलब होता है जबान, होता है ना जबान कि ये मेरे वर्ड्स हैं, ये मेरी जबान है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है, बिल्कुल सही है, ये बिल्कुल सही है। He has rightly said that the beauty is only skin deep. तो देखो ब्यूटी के आगे द का प्रयोग हम नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि अब्स्ट्रैक्ट Noun के आगे किसी भी आर्टिकल्स का प्रयोग नहीं किया जाता, ये हमको क्लासेस के दौरान बताया गया था, ठीक है। There are number of Indians beauties, Indians beauty नहीं होती है, इंडियन ब्यूटी हो जाएगी, ठीक है, B E A U T Y, ठीक है। और अगर हम इसके लॉजिक की बात करें तो ब्यूटीज क्यों नहीं होगा, तो ब्यूटीज ये क्या है, ब्यूटी क्या है, ये अब्स्ट्रैक्ट Noun है और अब्स्ट्रैक्ट Noun हमेशा अनकाउंटेबल Noun होता है, और जब अनकाउंटेबल Noun होता है तो इसमें हम यस या ई एस का जो, अम, यूज है वो हम वर्जित माना जाता है, ठीक है। आगे बात करते हैं, थोड़ा सा छूट गया क्या, हम्म, एक सेकंड, I have an urgent work to do right now, so call me before after some time. After some time होता है, आफ्टर सम टाइम्स नहीं होता है, ठीक है। The news were so shocking that depressed. अब यहाँ पे आगे बढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, आपके सामने न्यूज़ लिखा हुआ है और न्यूज़ हमेशा क्या होती है, न्यूज़ हमेशा सिंगुलर होती है, इसलिए हम क्या लगा देंगे यहाँ पे, इज लगा देंगे। We need to change this house because it is the off out of repairs. तो आउट ऑफ रिपेयर नहीं हो जाएगा, आउट ऑफ रिपेयर होता है, ठीक है। हम नियम देखेंगे तो हमको चीज़ें समझ में आती रहेंगी। हम्म? और देखिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, कुछ लोगों को पहली बार हो सकता है और ये ग्रामर है, इसमें ये जो लेवल है ये सारे Questions कहाँ के हैं, ये सब SSC, CGL, SSC, CHSL, ये वहाँ से सेलेक्टेड हैं। अगर आपको ये क्वेश्चन टैकल हो जाते हैं, अगर ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल अच्छे से आप कर लेते हो तो इसके ऊपर कुछ नहीं है। बात समझ में आ गई? तो इसके नीचे जितने भी एग्जाम्स हैं आप सारे टैकल करने वाले हो, बिल्कुल बने रहिए वीडियो में। अगर आप तक चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर क्या रहे हो यार, देरी क्यों कर रहे हो? तो सब्सक्राइब करो चैनल, लगातार आपको क्लासेस मिल रही हैं, आपको यही तो चाहिए, ठीक है ना। आगे बढ़ जाते हैं हम। हर हेयर्स आर, अब हेयर्स जो है लिखा हुआ है ये हेयर होता है और ये हमेशा इसका प्लूरल नहीं होता है, ठीक है ना। Can you imagine that she, एक second, can you imagine that she has 52 pair of shoes, यहाँ पे 2 पेयर ऑफ शूज हो जाएगा, ठीक है, पेयर्स ऑफ शूज नहीं होगा। बात समझ आई? ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं हम। Manjeet had brought 4 dozens of eggs, 4 dozens. आपको मैंने बताया था कि कुछ चीज़ें होती हैं कि अगर उनके पहले न्यूमरल लगा हुआ है तो वो नहीं बदले जाएगा, ठीक है। ये डजन जो है ये डजन ही रहेगा और यहाँ पे एक्स सही है और बाकी सब कुछ सही है। आगे बढ़ते हैं। Could you please lend me 5000 rupees, 5000 rupees ये बिल्कुल सही है। 5 के साथ में जो थाउजेंड ये जो यूनिट रखी लिखी हुई है ये बिल्कुल अपनी जगह पे सही है। Lack of people come to see the final match, lack of people नहीं होता, होता लैक्स ऑफ पीपल, ठीक है। जो एक यूनिट होती है ना, हो जाएगा क्या, लैक्स ऑफ पीपल। चलो भाई आगे और भी देख लेते हैं। 30 million of people are below. अब यहाँ पे 30 मिलियन ऑफ पीपल जो हैं ये एक यूनिट का काम कर रहे हैं, किसका काम कर रहे हैं? यूनिट का, मतलब ये एक है, ठीक है। जिससे आपको कहा जाए कि बीस हजार रुपये बहुत ज़्यादा बड़ी रकम नहीं होती है, तो बीस हजार रुपये, ये बीस हजार रुपये की दृष्टि से हम नहीं देखेंगे इसको, इसको हम देखेंगे कि ये एक राशि है, ठीक है। तो वही है कि ये एक यूनिट है, एक नंबर है, इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा इज, ठीक है। आगे बढ़ जाएं तो हम बात करते हैं थर्टी सेवन की, can you bring a ten inches rule. तो आपको बताया गया था कि अगर न्यूमरल के बाद में कुछ ऐसी चीज़ें आती हैं तो इसका तो इंच हो जाएगा I N C H, ठीक है। अगर आप पढ़े हैं, रिवीजन लगाए हैं, तो ये सारी चीज़ें आपको आ रही होंगी, नहीं तो फिर से बैक जाइए, अपने नोट्स देखिए और फिर से इसको टैकल करने की कोशिश करिए। You will surely get tired, you take another two mile walk now. अब खूब ध्यान से देखिए कि you will surely got tired, you take another two miles walk now. अब टू माइल्स ये सही है कि गलत है? अच्छा चलो थर्टी एट नंबर वाला आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि थर्टी एट वाला ये सही है कि गलत है, ठीक है। एक क्वेश्चन ही है आपके लिए, okay. No matter, no matter how adverse the situation is your is you must not stop by by study. ये जो स्टडी है, स्टडी नहीं हो जाएगी, ये स्टडीज हो जाती है। बात समझ में आ गया, ठीक है। Having won the world cup of three time for three time on the trot, Australia must be in high spirits. तो हाई स्पिरिट्स नहीं हो जाती, हाई स्पिरिट होती है, ठीक है। तो यहाँ पे यस क्या हो जाएगा, ये हट जाएगा। She will have finish two third of the work, तो टू थर्ड नहीं होता है, टू थर्ड्स हो जाएगा, ठीक है। She is good at English, so we can expect that she will get full marks. Oh marks मुंह से मेरे निकल ही गया, यहाँ पे क्या हो जाएगा मार्क्स, और बाकी जितनी भी बातें लिखी हुई हैं सब सही है। My mother does not like those sort of guys even in the least, I can not invite them. अच्छा मैं आपको एक थोड़ा सा ट्रिक बता देता हूँ कि जब आपको Noun का हैंडआउट दिया जाए, जब आपको Noun की एक्सरसाइज करवाई जाए, तो आप कोशिश क्या करो कि गलती आपको कहाँ खोजनी है, Noun में ही खोजनी है। अब आपको पहले पहचानना होगा कि Noun कौन से हैं, इसी में आपको गलतियाँ मिल सकती हैं, ठीक है। तो शॉर्ट्स हो जाएगा यहाँ पे, शॉर्ट्स ऑफ गाइज, ठीक है।
Man is a product of environment, so we should keep our surroundings, ठीक है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, सराउंडिंग्स हो जाएगा। हम्म? द रिच इज, ये मुझे देखने में अच्छा नहीं लग रहा है, द रिच इज नहीं होता है भाई लोग, जब रिच के साथ में किसी भी एडजेक्टिव के साथ में क्या लग गया, द लग गया, तो ये क्या हो जाता है, ये प्लूरल हेल्पिंग वर्ब लेता है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, द रिच इज, तो the rich are getting richer and richer, the poor are, देखो द के बाद में लगा हुआ है ना एडजेक्टिव, उसके बाद में क्या आया है, तो आधा से ज़्यादा क्वेश्चन तो आपको इसी में मिल जाएँगे, आप सिर्फ ध्यान से देखो, समझो और इसको टैकल करने की कोशिश करिए। The poor plight in India is very pathetic. Plight मतलब जानते हैं दशा, ठीक है। So we must do something improve their condition, ये बिल्कुल सही है। हमको अपास्ट्रोफी यस लगाना है तो बिल्कुल सही है। इनकी जो दशा है, ये जो दशा है ये पुअर की है, इसीलिए हम यहाँ पे अपास्ट्रोफी यस लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। He has been very kind enough to give 5 million rupees to a poor for their rehabilitation. अब हमको देखना है कि क्या ये सही है। 5 बिलियन रुपीज़ ये बिल्कुल अपनी जगह पे सही है। अगर यहाँ पे 5 बिलियंस लग गया होता तब ये गलत हो जाता। 5 बिलियन रुपीज़ ये बिल्कुल सही है। Okay, the life of the rich is not as peaceful and pleasant as that of poors in so many ways. आप मुझे बताइए कि ये सेंटेंस सही है कि गलत। क्या यहाँ पे इज की जगह पे आर लगेगा? नहीं, यहाँ पे इज की जगह पे आर नहीं लगेगा, क्योंकि यहाँ पे रिच की बात नहीं कर रहा है, यहाँ पे रिच लोगों की लाइफ की बात कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मेन वर्ड क्या है, हेड वर्ड क्या है, हेड वर्ड है रिच, ओ सॉरी हेड वर्ड है लाइफ, और लाइफ क्या है, लाइफ इज अ सिंगुलर, ठीक है। तो ये सिंगुलर के साथ में क्या लग जाएगा, इज लग जाएगा। हम्म। A stock of lectures, अब स्टॉक ऑफ लेक्चर होता है, क्या होता है, on this topic will be fruitful to the student. तो ये स्टॉक नहीं होता है, ये होता है अ लेक्चर की बात किया जाए, ये कलेक्टिव Noun है, ध्यान से रखना, कलेक्टिव Noun है। और कलेक्टिव Noun में बहुत ही ध्यान से हमको करना पड़ता है, क्योंकि हर एक चीज़ों के साथ में अलग-अलग लगता है। जैसे ग्रेप्स के साथ अलग लगेगा, सिप के साथ अलग लगेगा, डियर के साथ अलग लगता है। मतलब हम सिर्फ ये नहीं लिख सकते हैं group of deer, group of lecture, group of ये, ग्रुप ऑफ वो, ठीक है ना। अब यहाँ पे भी वही लेक्चर है, अब स्टॉक ऑफ लेक्चर लिखा हुआ है, यहाँ पे स्टॉक ऑफ लेक्चर नहीं होगा, यहाँ पे हो जाएगा कोर्स ऑफ lecture. हम एक कोर्स लेते हैं ना, अगर आप ये क्लासेज अभी आप पेड पढ़ रहे होते, आप फीस दे के पढ़ रहे होते, तो आपको एक कोर्स दिया जाता कि तीन महीने में आपका ग्रामर खत्म किया जाएगा, ठीक है, विद प्रैक्टिस सेट और इस, स्पीड टेस्ट, ये सब चीज़ों के साथ में। तो ये आपका एक कोर्स है, बात समझ में? ओके, लास्ट हम देख लेते हैं। तो ये क्या समझा आपने, यहाँ पे हो जाएगा स्टॉक ऑफ, ये लेक्चर्स हटके हो जाएगा a course of lecture. He saw a crew of ship. Crew of ship, देखो क्रू मतलब होता है क्रू मेंबर, ये भी एक कलेक्टिव Noun है। क्रू मतलब जानते हो, क्रू मेंबर जो शिप पे लोग रहते हैं उनको हम बोलते हैं क्या, उनको हम बोलते हैं क्रू मेंबर्स, ठीक है। जैसे टाइटेनिक था और टाइटेनिक में जितने भी लोग थे वहाँ के लोकल, जैसे कैप्टन हो गया, कैप्टन का हेल्प करने वाला, ड्राइवर, ये वो, मतलब जितने भी ये लोग थे वो सब क्या है, वो एक क्रू मेंबर्स हैं। शिप के अंदर जो आदमी काम करते हैं उसको क्रू मेंबर बोलते हैं। लेकिन अगर ढेर सारी शिप, जैसे मर्चेंट ऑफ वेनिस अगर आपने पढ़ी होगी तो उसमें अंटोनियो एक करेक्टर है, उसके पास बहुत ढेर सारी शिप, ठीक है ना, तो बहुत ढेर सारी शिप हैं। तो अभी मान लीजिए उसके पास पचास शिप है, तो पचास शिप को वो क्या बोलेगा, ग्रुप ऑफ शिप नहीं, उसको बोला जाएगा फ्लीट। यहाँ पे क्या हो जाएगा, फ्लीट ऑफ शिप। ओके, तो वीडियो आपको कैसी लगी आप ज़रूर बताइए, आपके कमेंट्स जो हैं ये मुझे मोटिवेट करते हैं, और आपको अच्छी लगी हो वीडियो तो आप बताइए। और अगर कहीं भी आपको थोड़ा सा ये लग रहा है कि सर फास्ट चल रहे हैं, स्लो चल रहे हैं, या मुझे कुछ चीज़ें समझने में दिक्कत आ रही है, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे एडवाइस कर सकते हो, ये बिल्कुल फॉलो किया जाएगा, ठीक है। तो वीडियो में बने रहने के लिए thank you, thanks for watching this video.